वाह, मज़ा आ गया इस Hair मास्क को लगा के। सीरियसली मुझे इतना मज़ा आ गया, इतने अच्छे रिजल्ट मिले हैं सिंगल एप्लीकेशन में। वाह वाह वाह, रियली में। आप लोगों ने अगर कल की परसों की वीडियो नहीं देखी जिसमें मैंने Hair मास्क दिया था, ब्लैक Hair मास्क, तो आप लोग प्लीज़ गाइस सब लोग उसको ज़रूर से देख लेना। इस वीडियो को ख़त्म होते ही उसको देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आज मैंने उसी का ऐप आपको दिखाया Hair मास्क लगाकर और वॉश का कैसे करना है उसको वो बताया है। और यहाँ आप जो मेरे बाल देख रहे हैं आफ्टर वॉशिंग ये Hair हैं। जी हाँ, मैंने वो पैक लगाया था ना, उसको धोने के बाद आप मेरे बाल देख रहे हैं, इतने सिल्की सॉफ्टनेस आई है बालों में। इसके साथ बाल बहुत ज़्यादा हेल्दी हुए हैं, बालों में बहुत बाउंस आ गया है, बहुत ज़्यादा ये समझ लो चमकने लग गए बाल। मतलब एक तरह से मुझे बालों से प्यार हो गया, सीरियसली बता रही हूँ। इतना ज़्यादा मैंने बालों को फ्लॉन्ट किया है ना, उस Hair मास्क को लगाया तो मज़ा ही मज़ा है। और मैंने ये डिसाइड किया कि एवरी वीक, हर हफ्ते मैं इस एक Hair मास्क को इस एक बार तो ज़रूर लगाऊंगी। वैसे तो दूसरे Hair मास्क भी मेरे साथ साथ सभी चलेंगे, आपके पास आपके साथ वीडियोस भी शेयर करूंगी, बट इसको मुझे छोड़ना नहीं है, इसको तो मुझे लगाना ही लगाना। इतना अच्छा रिजल्ट मिला है। और हाँ, सभी जितनी भी लेडीज़ हैं जिनके ग्रे Hair की प्रॉब्लम हो रही है और वो परेशान है कि यार अब शादी में कैसे जाएं, किसी के सामने कैसे जाएं, सबसे पहले तो वाइट बाल नज़र आ रहा है, है ना, तो अब आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अब आपको महंगी महंगे और केमिकल वाले मार्केट के डाई खरीदने की ज़रूरत नहीं है, उनमें पैसा बर्बाद नहीं करना है। आपको सिर्फ ये डीआईवाई ये Hair मास्क लगाना है। वीक में तीन बार इस Hair मास्क को लगाएंगे, आपके सारे ग्रे Hair हैं वो ब्लैक हो जाएंगे, वो भी नेचुरल वे में, एकदम नेचुरल तरीके से ब्लैक होंगे और आपको रिजल्ट अमेजिंग मिलेगा, आपको अपने बालों से प्यार हो जाएगा, सीरियसली बता रही हूँ। तो जितनी भी लेडीज़ हैं जिनके भी ग्रे Hair की प्रॉब्लम है, अब आप लोग ये वीडियो देख लें और आपकी मम्मी, आपकी सिस्टर, जो लोग हैं जिनको वीडियो जिनको जिनके ग्रे Hair की प्रॉब्लम है, उन सबको ये वीडियो ज़रूर लिंक भेज देना, ताकि उनकी ये जो प्रॉब्लम है ये हमेशा के लिए दूर हो जाए। और इस Hair मास्क मास्क से सिर्फ आपके बाल काले नहीं होंगे, बल्कि आपके बालों की सारा सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। मतलब आपके बाल एकदम से ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएंगे। अगर आपके बहुत ज़्यादा डैमेज बाल हैं, बहुत ज़्यादा रूखे बेजान से झाड़ू जैसे कि आपका हाथ तो लगाने का मन नहीं करता बालों में, ऐसे बाल है ना, एक एप्लीकेशन, सिंगल एप्लीकेशन, गारंटी के साथ बोल रही हूँ मैं, सिंगल एप्लीकेशन में बालों का सारा ड्राइनेस, बाल कितने भी झड़ रहे हैं, कितने भी ख़राब बाल हैं, है ना, वो सब रिपेयर हो जाएंगे सिंगल एप्लीकेशन में। बट इस आपको Hair मास्क को वीक में तीन बार ज़रूर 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 लगाना है, क्योंकि इसके रिज़ल्ट आपको बहुत शानदार मिलने वाले हैं। तो इसको आपको ज़रूर से तीन बार अप्लाई करना है। यहाँ मेरे बाल आप देख सकते हैं, इतना ज़्यादा मैं बालों को फ्लॉन्ट कर रही थी, मुझे मज़ा ही आ रहा था। फिर मैंने कहा चलो आप लोगों के लिए वीडियो तो ज़रूर बनाई जाती है कि आफ्टर वॉश के बाद आप बालों को देख सकते हैं कितने खूबसूरत बाल लग रहे हैं और कितने ब्लैक लग रहे हैं। Hair फॉल तो बिल्कुल नाम ही ख़त्म हो गया, सीरियसली बता रही हूँ।
अब मानसून भी स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, तो मानसून में ज़्यादा केयर करनी है आपको, क्योंकि बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है मानसून में। लेकिन अगर जो केयर करेंगे उनका हेयर फॉल बिल्कुल नहीं होगा, और जो बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे उनका बालों में झड़ना वगैरह सब वही रहेगा। तो इसलिए बालों की केयर करनी शुरू कर दीजिए आप लोग भी। इस हेयर मास्क को ज़रूर बनाने, बना लेना। वीडियो जब ख़त्म होती है तो लास्ट स्क्रीन पे चार वीडियो आएगी, उसमें से आपको एक वीडियो इसी हेयर मास्क की दिखेगी, तो आप जल्दी से उस पर क्लिक करके उस वीडियो को पूरा देख लेना, ठीक है। ब्लैक कलर का आपको दिख जाएगा ब्लैक हेयर मास्क, और आप वही वाली वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अब आगे आपको बताऊंगी कि मैंने जब हेयर मास्क लगा लिया था, आपको उस वीडियो में मैंने हेयर मास्क बनाना भी बताया और एप्लीकेशन भी बताया है, ठीक है। और आज मैं उसको वॉश करना बताऊंगी कि बाल में अगर आप हेयर मास्क लगाते हो तो उसको वॉश कैसे किया जाता है और उसका सही तरीका क्या होता है, वो बताऊंगी मैं आपको। और बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि दी आपने जो वीडियो उसमें मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था, तो आप लोग बोल रहे हैं कि उसको थोड़ा स्लो करके वापस से एप्लीकेशन पार्ट डाल दीजिए, तो मैं एप्लीकेशन का पार्ट आपको दे दूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं उसको धो रही हूँ। तो हमेशा सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना है, बालों को पीछे नहीं धोना है, बालों को आगे की तरफ झुका के धोना है, ठीक है। ये बिल्कुल सही तरीका होता है। बहुत सारे लोग हैं वो बोलते हैं कि नहीं ये गलत तरीका है, बालों को पीछे करना चाहिए। देखो मेरा एक्सपीरियंस बोलता है, मैं सिर्फ ऐसे नहीं बोलती किसी का देख के या किसी को सुना सुनाया बोल दिया, ऐसे नहीं। यहाँ पर जो है वो सब एक्सपीरियंस से हो रहा है, एवरीथिंग जो भी चैनल पे डीआईवाई आती है सब एक्सपीरियंस आती है। ऑयल निकाल दिया मैंने, शैम्पू निकाल दिया, सब एक्सपीरियंस है, वरना कोई नहीं निकाल पाता, कोई भी नहीं कर पाता, इतने गट्स किसी में नहीं होते हैं, ठीक है। और वो भी मैं हाथों से बनाकर आपको दे रही हूँ ये ऑयल और शैम्पू। ऐसा नहीं है कि मार्केट बेस है या किसी का कुछ मिक्स करके दे दिया, वो भी नहीं। मैं घर में रेडी करके आपको ऑयल और शैम्पू दे रही हूँ ताकि आपको प्योर चीज़ आप तक पहुँच सके और जो मुझे रिज़ल्ट मिले हैं वो आप तक भी आएँ और आपको भी रिज़ल्ट मिले। तो मेरा ऑयल और शैम्पू की जो सिंगल बूंद है ना, एक एक बूंद, वो बहुत कीमती है, ठीक है। वो आप किसी भी तेल से उसको कंपेयर कर ही नहीं सकते हो, क्योंकि हमारा ऑयल शैम्पू हंड्रेड परसेंट प्योर और रिज़ल्ट देने वाला है, ठीक है। जिन्होंने नहीं लिया है वो ले लीजिए और जल्दी से लगाना शुरू कर दीजिए और अपने बालों को बना अच्छा रखिए और हेल्दी बनाइए, ठीक है। चलिए अभी देखिए मैंने आगे की तरफ सिर करके पूरा बालों को वॉश कर रही हूँ, मैं धो रही हूँ। अब हेयर मास्क है ना, देखिए अपने आप छूटता जाएगा, बस आपको मग भर भर के अपने सिर पे डालते रहना है धीरे धीरे, हाथों से बालों को दूर दूर करते रहिए, अपने आप सारा जो भी हेयर मास्क है वो निकलता निकलता जाएगा, बालों से सारा निकल जाएगा, ठीक है। तो ये आपको इस तरह से निकालना है, थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि हम इतना सारा हेयर मास्क अपने बालों में लगा लेते हैं तो उसको निकलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन पूरा निकल जाता है, ठीक है। कोई भी पार्टिकल्स वगैरह हमारे स्कैल्प में नहीं चिपकते हैं, बालों में नहीं चिपकते हैं। अगर आपको ऐसा फील होता है तो आगे मैं एक और ट्रिक बताऊंगी कि वो एक ही बार में सारे कैसे निकल जाएं, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखें और लाइक कर दीजिए। इतनी मेहनत के साथ मैं आपके लिए वीडियोस लेकर आते हैं। मैंने आपको वीडियो डीआईवाई भी बताई है, एप्लीकेशन भी बताया और अब मैं धोना भी बता रही हूँ, है ना। तो वीडियो सब आएंगी, सब रेगुलर वीडियोस आएंगी, बस आप जुड़े रहिए, रेगुलर देखते रहिए और शेयर करिए वीडियोस को। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतने लोगों की जो प्रॉब्लम है ना वो दूर होगी। आप ये समझ लो कि अगर आप मेरी वीडियोस को दस लोगों को शेयर करोगे तो दस लोगों की जो प्रॉब्लम थी ना बालों की वो दूर हुई है, उनको एक सोल्यूशन मिला है। तो वो लोग आपको दुआ देंगे कि यार आपने मुझे वीडियो शेयर की तो थैंक यू थैंक यू आपको बोलेंगे। तो इसलिए आप वीडियोस को हर बंदा जो भी देख रहा है कम से कम अपने ग्रुप में, अपने स्टेटस पे लगा दीजिए, अपने ग्रुप में लगा लीजिए, अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, अपने जहाँ भी आपको शेयर करने का मन है वहाँ पर शेयर करिए, ठीक है। दस कम से कम दस लोगों को तो शेयर ज़रूर से करें, जिससे कि लोगों की प्रॉब्लम दूर हो सके। अगर आपके कोई भी व्हाट्सएप पे ग्रुप बने हुए हैं तो उस ग्रुप में डाल दीजिए, है ना, क्योंकि लेडीज़ की है, जेंट्स लेडीज़ कोई भी हो गाइस, ये बालों का झड़ना हर एक का हो गया है, आम इंसान का हो गया, छोटे छोटे बच्चों की प्रॉब्लम हो गई वाइट बाल आना, और तो ये सब है ना, आप लोग एक हेल्दी चीज़, सही चीज़ कर रहे हैं तो आप दूसरों को भी शेयर करिए ताकि दूसरों की भी प्रॉब्लम दूर हो सके, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मैं अपने बालों को पूरा पानी से धोते धोते सारा हेयर मास्क है वो निकल गया, बाल सब चिपक गए हैं। बाल तो चिपकते ही हैं जब गीले होते हैं तो बिल्कुल सारे बाल ऐसे चिपक जाते हैं ना। तो आपको भी अपने बालों को इस तरीके से ही अच्छे से वॉश करना है और आगे करके सिर धोइए। बहुत लोग बोलते हैं पीछे धोना चाहिए, वो गलत तरीका होता है। देखो है ना, आपको आगे धोने से क्या होता है, स्कैल्प में आपकी पूरी बॉडी का जो ब्लड फ्लो है ना वो स्कैल्प तक आता है और उससे हेयर की ग्रोथ है ना वो फास्ट होती है। आप ये समझ लो ब्लड अगर स्कैल्प तक आ रहा है तो आपके स्कैल्प को क्या है, आपके बालों को क्या है, खाना मिल रहा है वो, ठीक है। तो इसलिए आप लोग अपने बालों को जो है खाना देंगे तो आगे आपको बालों को झुकाकर और फिर धोना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मैंने वॉश कर लिया और अब क्या करना है, अब हमें Hair dunk करना है। जी हाँ, आपको बाल लंबे चाहिए, हर कोई बंदा चाहता है कि मेरे बाल बहुत तेज़ी से लंबे हों, तो आपको Hair dunk ज़रूर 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 करना है। आप कम से कम पाँच से छः बार बकेट में अपने हेड को डाउन करना है, डिप करना है और ऊपर करना है, खड़े होके करना है, Hair dunk बैठ के नहीं करना, ठीक है। इससे आपके पूरे बालों में पानी का वज़न रहेगा तो उससे ग्रोथ है ना वो फास्ट होती है और हेयर रूट्स जो है वो भी मजबूत होती है। सो, सब लोग Hair dunk ज़रूर करेंगे, जितनी बार बालों को धोना है उतनी बार Hair dunk ज़रूर करना है, ठीक है। अब वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे मिलूंगी कल की वीडियो में, बहुत अमेजिंग वीडियो। देखिए पानी पूरा ब्लैक हो गया है ना, तो जितना भी पार्टिकल थोड़े बहुत रह जाता है ना वो Hair dunk में निकल जाते हैं, ठीक है। तो बस अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो दूंगी मैंने बालों में क्या किया इसके बाद, ठीक है।